Hey guys, welcome back to the channel Education and Sarkari Documents. Education and Sarkari Documents पर आप सभी लोगों का एक बार फिर से स्वागत है। तो आधार कार्ड के लिए ऑपरेटर और Supervisor एग्जाम की टेस्ट सीरीज में ये हमारा पांचवा चैप्टर हम स्टार्ट करने जा रहे हैं आज, कैप्चर जनसांख्यिकीय और बायोमेट्रिक विवरण। यानी कि जब आप आधार का एनरोलमेंट करते हो तो डेमोग्राफिक और बायोमेट्रिक डिटेल्स जो आप कैप्चर करते हो उसके बेस पे ये सारे क्वेश्चंस होंगे। तो टोटल 69 क्वेश्चन है, 35 आज की इस वीडियो में करेंगे, 35 अगली वीडियो में हम करने वाले हैं। अगर आप इसकी पीडीएफ डाउनलोड करना चाहते हैं तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, आप वहां से इसकी पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हैं। पीडीएफ हिंदी और इंग्लिश दोनों में अवेलेबल है। और अगर आप ये वीडियो इंग्लिश में चाहते हैं तो आधार कार्ड एग्जाम की प्लेलिस्ट है, वहां पर ये सारी की सारी वीडियो इंग्लिश में अवेलेबल है, वहां से आप देख सकते हैं। तो चेहरे की छवि लेने के लिए नामांकनकर्ता की डैश लेनी चाहिए। क्या लेनी चाहिए? ललाट मुद्रा, मुद्रा जो बेसिकली फेस एक्सप्रेशंस के जो अच्छे से हैं वो ए ऑप्शन आपका यहाँ पर करेक्ट है। सेकंड है, यदि व्यक्ति आमतौर पर चश्मा पहनता है तो यह सिफारिश की जाती है कि तस्वीर डैश ली जाए, यानी कि इसके साथ चश्मे के साथ ही ली जाए। ए ऑप्शन यहाँ पर करेक्ट है। क्वेश्चन नंबर थर्ड, नामांकन एजेंसियों को बायोमेट्रिक डाटा पर कैप्चर करने के लिए डैश द्वारा प्रमाणित बायोमेट्रिक उपकरणों का प्रयोग करना चाहिए। किस द्वारा करना चाहिए? UIDAI द्वारा करना चाहिए। D option is correct. Fourth question, ग्रामीण क्षेत्रों में आवासीय पता रिकॉर्ड करते समय निम्न में से किन क्षेत्रों को खाली छोड़ा जा सकता है? किन क्षेत्रों को छोड़ा जा सकता है? पता पंक्ति नंबर टू यानी कि एड्रेस लाइन टू को, क्योंकि एड्रेस वन में आपका विलेज, पोस्ट ऑफिस ये सब आ जाएगा, तो एड्रेस लाइन टू को आप खाली छोड़ सकते हैं। पांचवा क्वेश्चन है, निम्नलिखित क्षेत्रों में से कौन सा परिचय आधारित सत्यापन के मामले में सक्रिय हो जाता है? कौन सा हो जाता है? ऑप्शन सी, परिचयकर्ता या परिवार का मुखिया। जब भी आप परिचय आधारित बनाते हैं तो या तो वो हेड ऑफ फैमिली बेस्ड होता है या फिर वो इंट्रोड्यूसर बेस्ड होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सिक्स, जब छवि गुणवत्ता सही हो या चेहरे छवि कैप्चर करते समय यदि कैप्चर अधिकतम संख्या समाप्त हो जाए तब ऑपरेटर को क्या करना चाहिए? जब मैक्सिमम टाइम खत्म हो जाए तो उसके बाद वो उसको नेक्स्ट स्टेप में चले जाना चाहिए, जैसे भी तस्वीर आ रही है फिर उसी को लेकर। तो डी ऑप्शन इज करेक्ट. यदि निवासी द्वारा प्रस्तुत एक दस्तावेज में नामांकन पहचान के सबूत की ड्रॉप डाउन सूची नहीं है तो यह पहचान दस्तावेज का स्वीकार्य सबूत नहीं है और निवासी को या तो ऐसे मामले में नामांकन के लिए पहचान के वैध प्रमाण या डैश की आवश्यकता होगी। यानी कि कोई भी आपसे आधार कार्ड बनवाने आया और वो कोई ऐसा पहचान पत्र लेके आया जो कि आपकी ड्रॉप डाउन सूची में नहीं है। जब भी आप कोई डॉक्यूमेंट बनवाने जाते हैं, कोई काम करते हैं, तो हर जगह पर एक ड्रॉप डाउन सूची होती है जो जो वो एक्सेप्ट करते हैं एज ए एड्रेस प्रूफ और आईडी प्रूफ। अगर निवासी आपके पास कोई ऐसा लेकर आया जो कि इस ड्रॉप डाउन मेन्यू में नहीं है, मान्य नहीं है, तो आप क्या करेंगे? तो आप जो है उस सबूत में नहीं है मान्य, तो आप उसको कहेंगे या तो आप पहचान पत्र वैध लेकर आओ या फिर आप इंट्रोड्यूसर बेस्ड करो। ए ऑप्शन इज करेक्ट. आठवां क्वेश्चन है, यदि आइरिस कैप्चर में आइरिस का महत्वपूर्ण हिस्सा दिखाई नहीं देता तो सॉफ्टवेयर द्वारा प्रदान की गई प्रतिक्रिया को डैश कहा जाता है। क्या कहा जाता है? बग यानी कि रोड़ा।
नौवां क्वेश्चन, जब आप डैश दर्ज करते हैं तो पूर्व नामांकन डाटा संबंधित फील्ड में पॉपुलेट हो जाता है। जब आप डैश दर्ज करते हैं पूर्व नामांकन आईडी अगर आप डालेंगे तो जो भी उस आईडी के प्रति डाटा है वो सारा आपके पास आ जाएगा। दसवां क्वेश्चन है, मानव ऑपरेटरों के लिए डैश के साथ चेहरे की छवियों का विश्लेषण और पहचान करना मुश्किल है। मानव ऑपरेटरों के लिए क्या मुश्किल है? बी, बी खराब रोशनी के साथ चेहरे की छवियों और विश्लेषण को पहचान करना मुश्किल है। बी ऑप्शन आपका करेक्ट है। ग्यारहवां प्रश्न है कि एक बच्चे के चेहरे की छवि को कैप्चर करने के लिए यह स्वीकार्य है कि बच्चा डैश हो। क्या आएगा कि माता पिता की चेहरे की छवि कैप्चर किए बिना ही माता पिता की गोद में बैठ सकता है, तो बच्चे के चेहरे की छवि को कैप्चर किया जा सकता है। बी ऑप्शन आपका यहाँ पर करेक्ट है। अगर आप जानना चाहते हैं कि इस चैप्टर में से कितने क्वेश्चंस आते हैं, मॉक टेस्ट देना चाहते हैं, तो वो भी Aadhaar card centre, Aadhaar card exam की प्लेलिस्ट में अवेलेबल है, आप वहां से देख सकते हैं। इससे रिलेटेड मैंने सारी वीडियो चैनल पर अपलोड कर दी है। अगला क्वेश्चन है, निवासी किसी भी दस्तावेजी सबूत के बिना जन्मतिथि की घोषणा की है तो आप डैश जन्म और की तारीख रिकॉर्ड करने के लिए डैश की जरूरत है। किसकी जरूरत है? तो जरूरत होगी वेरीफाई बॉक्स को चेक नहीं करना चाहिए। अगर कोई ऐसा डॉक्यूमेंट लेकर आता है जिसमें कि डेट ऑफ बर्थ है, वेरीफाई है, तो आप वेरीफाई पर क्लिक करते हैं, या फिर कोई ऐसे बुजुर्ग लोग अब उनको अपनी डेट ऑफ बर्थ याद नहीं है तो वो ईयर बता देते हैं, या इतने साल के हो गए वो अंदाजन बता देते हैं। तो आप उस टाइम पे लिखते हैं तो वेरीफाई बॉक्स पर चेक नहीं करोगे क्योंकि आपने कहीं पर भी वो वेरीफाई नहीं की है एज किसी भी डॉक्यूमेंट से। तेरहवां है कि प्रत्येक आंख का आइरिस पैटर्न से संबंधित नहीं है और डैश बायोमेट्रिक फीचर सेट देता है। क्या देता है? दो स्वतंत्र बायोमेट्रिक फीचर देता है आइरिस जब आप स्कैन करते हो। चौदहवां प्रश्न है, आवेदक के लिंग को पुरुष के रूप में रिकॉर्ड करने के लिए आपको दिए गए बॉक्स से डैश चुनना होगा। लिंग है यानी कि जेंडर तो पुरुष यानी कि मेल, तो आप एम को चुनोगे। ए ऑप्शन आपका यहाँ पर करेक्ट है। पंद्रहवां क्वेश्चन है, नामांकन एजेंसियों निवासी को सूचित करेगी कि उसकी जनसांख्यिकीय और बायोमेट्रिक जानकारी का उपयोग डैश जनरेशन के लिए किया जाएगा। किसके लिए किया जाएगा? ऑप्शन बी आपका आधार और प्रमाणीकरण के लिए किया जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है 16, निवासी के साथ नामांकन डेटा की समीक्षा के दौरान ऑपरेटर नामांकन समाप्त करने से पहले निवासी को डैश को पढ़ना होगा। किसको पढ़ना होगा? निवासी के नाम की वर्तनी भी, पता भी जिसमें पिन कोड, भवन, वीटीसी, राज्य शामिल हो और जन्मतिथि, ये सब। क्वेश्चन नंबर 17, यदि नामांकनकर्ता द्वारा प्रस्तुत दो दस्तावेजी नामों में भिन्नता है तो नामांकनकर्ता के डैश में रिकॉर्ड किया जाना चाहिए। किसमें रिकॉर्ड किया जाना चाहिए? उसका पूरा नाम। ठीक है, मान लीजिए एक दस्तावेज में चंद्रशेखर है, एक में चंद्रशेखर शर्मा है, तो आप पूरा नाम लिखेंगे चंद्रशेखर शर्मा। अठारहवां क्वेश्चन कहता है कि आइरिस कैप्चर प्रक्रिया डैश प्रकाश के प्रति संवेदनशील है। किसके प्रति संवेदनशील है? परिवेशी प्रकाश के प्रति। सी ऑप्शन करेक्ट है।
उन्नीसवां क्वेश्चन कहता है पांच साल से कम उम्र के बच्चे के लिए डैश से जुड़े बायोमेट्रिक को लेना चाहिए। माता पिता या रिश्तेदार, फर्स्ट प्रेफरेंस हमेशा मदर होती है, सेकंड फादर और थर्ड फिर गार्जियन होती है। बीस, चेहरे की छवि कैप्चर करने के लिए डैश कैप्चर डिवाइस का उपयोग करना चाहिए। चेहरे की छवि को कैप्चर करने के लिए कौन सा कैप्चर डिवाइस लगाएंगे आप? ऑटो फोकस और ऑटो कैप्चर का प्रयोग करना चाहिए। खराब रोशनी डैश के प्रदर्शन पर एक उच्च प्रभाव पड़ता है। खराब रोशनी से किसके प्रदर्शन पर उच्च प्रभाव पड़ता है? चेहरे पहचान पर। रोशनी खराब होगी तो फेस की कैप्चर अच्छे से नहीं हो पाएगी। बाईसवां क्वेश्चन है, सुनिश्चित करें कि उंगलियों को डैश रखा गया हो और स्कैनर पर अच्छी तरीके से रखा गया हो। उंगलियों को फ्लैट और उंगली के शीर्ष जोड़कर रखा गया हो, तो इससे आपके जो फिंगरप्रिंट्स हैं वो अच्छे से आ पाएंगे। तेईसवां प्रश्न, यदि आइरिस लेते समय निवासी दूर दिख रहा है तो सॉफ्टवेयर द्वारा दी गई क्रियाशील प्रतिक्रिया डैश है। तो क्या है? अगर दूर दिख रहा है तो निवासी, यानी कि निगाहें सही नहीं है। चौबीसवां है, डैश हस्ताक्षर बायोमेट्रिक अपवाद के मामले में सॉफ्टवेयर में सक्रिय है। कौन से हस्ताक्षर? पर्यवेक्षक के हस्ताक्षर जो है सॉफ्टवेयर में सक्रिय हुए हैं। पच्चीसवां क्वेश्चन, यदि सत्यापन का प्रकार दस्तावेज आधारित है तो निवासी द्वारा प्रदर्शित दस्तावेज के आधार पर ड्रॉप डाउन से उपयुक्त डैश दस्तावेज या चयन किया जाना चाहिए और सत्यापनकर्ता द्वारा सत्यापित किया जाए। तो आपका पहचान का प्रमाण भी और पते का प्रमाण, प्रमाण भी, ये दस्तावेज आधारित हो, आईडी प्रूफ और एड्रेस प्रूफ दोनों चाहिए होते हैं, तो आपका बी ऑप्शन यहाँ पर करेक्ट है। छब्बीसवां है, चेहरे की छवि को कैप्चर करते समय धार्मिक कारणों से डैश जैसे सहायक साधन करने की रखने की अनुमति है। तो आप पगड़ी जो है वो रख सकते हो क्योंकि उससे आपके फेस एक्सप्रेशन में कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगी, बी ऑप्शन। सत्ताईसवां, घोषित नाम और पीओआई दस्तावेज में से एक के मामले में निवासी द्वारा घोषित नाम नामांकन एजेंसी द्वारा दर्ज किया जा सकता है। यदि डैश ऑप्शन सी अंतर केवल वर्तनी या अंतिम नाम से पहले लिखा गया हो तो ये किया जा सकता है दस्तावेज के मामले में। मान लीजिए चंद्रशेखर है, एक जगह शेखर चंद्र लिखा गया है तो वो जो है वो किया जा सकता है। अट्ठाईसवां, फिंगरप्रिंट कैप्चर करने के लिए, कैप्चर सक्षम करने के लिए उंगलियों को डैश पर सही ढंग से रखा जाना चाहिए। किस पर रखा जाना चाहिए? प्लेटीन पर रखा जाना चाहिए। खड़े होकर फिंगरप्रिंट सबसे अच्छा कैप्चर किया जाता है, सही है गलत है? तो खड़े होकर बिल्कुल सही आ जाएगा क्योंकि आपका जो प्रेशर है फिंगरप्रिंट्स का वो अच्छे से आएगा और अच्छे से फिंगरप्रिंट्स कैप्चर हो पाएंगे। तीसवा है, यद्यपि सभी फिंगरप्रिंट सही है तो भी यह सलाह दी जाती है साइन ऑफ के लिए या तो डैश या हाथ का उपयोग करें। किसका उपयोग करें? अंगूठा, तर्जनी उंगली या फिर पूरे हाथ का उपयोग करें। इकतीस, चेहरे की छवि कैप्चर के लिए उपयोग किए जाने वाले डैश को आइरिस कैप्चर के दौरान बंद किया जाना चाहिए। किसको बंद कर दिया जाना चाहिए? टेबल प्रकाश को। अगर कोई टेबल लाइट है तो उसको बंद किया जाना चाहिए।
बत्तीसवां क्वेश्चन है, परिचयकर्ता को रिकॉर्ड अनुमोदित करने के लिए अपने डैश देने की जरूरत है। किसकी जरूरत है? उंगली की छाप की, डी ऑप्शन। तैतीसवां क्वेश्चन है, किसी भी विफल हुए कैप्चर के लिए डैश की जांच की जानी चाहिए। किसकी जांच की जानी चाहिए? कदम उठाने योग्य प्रतिक्रिया की। चौंतीसवां क्वेश्चन, यदि सत्यापन का प्रकार परिचयकर्ता आधारित है तो परिचयकर्ता का डैश दर्ज किया गया है। क्या किया गया है? नाम और यूआईडी जो है वो दर्ज किया गया है, बी ऑप्शन। पैंतीसवां क्वेश्चन है, संबंधित क्षेत्र में निवासी की जन्म तिथि, दिन, महीने और डैश को इंगित करते हुए रिकॉर्ड करें। किसको रिकॉर्ड करें? ईयर को, क्योंकि D D M M Y Y के फॉर्मेट में होता है। तो पैंतीस क्वेश्चन हमने यहाँ पर कंप्लीट कर लिए हैं। इसके बाद हम छत्तीस से सिक्सटी नाइन क्वेश्चन तक नेक्स्ट वीडियो में करेंगे। आज की इस वीडियो में इतना ही। इस वीडियो की पीडीएफ आप नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स से डाउनलोड कर सकते हैं। हिंदी में पीडीएफ अवेलेबल है, इंग्लिश में भी। साथ ही में क्या-क्या सिलेबस है, कौन-कौन से चैप्टर्स आते हैं, वो पीडीएफ भी नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, आप वहां से डाउनलोड कर सकते हैं। मॉक टेस्ट आपको कैसे देना है उसके लिए वीडियो है। आधार सेंटर एग्जाम की प्लेलिस्ट को जाकर जरूर चेकआउट करें, वो आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल रहेगी। और इसी तरीके की वीडियो के लिए अभी तक भी आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें, वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें।